हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल UPSC NUT में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं 27 और 28 दोनों डेट की बात करने वाले हैं दिसंबर। 27 28 दिसंबर की हम daily current affairs की बात करेंगे। यहाँ पे हम बात करेंगे फुल डिटेल्स के साथ, फुल एक्सप्लेन के साथ दोस्तों बात करेंगे, जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी तक जो हमारी सीरीज चलती थी daily current affairs की, उसमें कुछ संशोधन हुआ है, इसीलिए दो दिन से नहीं आ रही थी। क्या संशोधन हुआ है इसको मैं अभी आप लोगों को थोड़ा सा दिखा देता हूँ। उसके पहले लेकिन आप लोग अभी तक चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आ लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ में हमारी सोशल साइट की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पे आप लोगों को शॉर्ट नोट्स और पीडीएफ सारे उपलब्ध होते रहेंगे फ्री में, तो इसीलिए आप लोग को इंपॉर्टेंट हो जाता है वहां पे ज्वाइन करने से व्हाट्सएप और टेलीग्राम के ग्रुप चैनल। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने कस्टमाइज कर दिया है, क्योंकि अभी तक जैसे भी आती थी उस पर थोड़ा संशोधन किया गया है। ऊपर क्वेश्चन होगा, फिर फोटो भी होगी, फिर उसके बाद पूरा फैक्ट के साथ पूरी यहाँ बातें होंगी, जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे बातें रहेंगी। हर क्वेश्चन में इसी तरीके से रखा गया है, तो इसीलिए दो दिन से थोड़ा सा काम चल रहा था इस पे, मैंने दो दिन current affairs नहीं डाल पाया, इसके लिए माफी चाहता हूँ। लेकिन आज से आपको डेली मिलेगी और इसी फॉर्मेट मिलेगी। आज की हमारी जो मोस्ट इंपोर्टेंट पहले current affairs है उसको देख लेते हैं। पहले current affairs हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूट्यूब चैनल पर, या रखिएगा किस पे, यूट्यूब चैनल पर दो करोड़ सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने वाले विश्व के पहले नेता बन गए हैं। बीस मिलियन लिखा है, मतलब बीस मिलियन बोले तो दो करोड़, याद रखिएगा दो करोड़ सब्सक्राइबर्स पहुंचने वाले प्रधानमंत्री भारत के नरेंद्र मोदी जी पहले विश्व के ऐसे नेता हैं जिन्होंने इतना अच्छा टारगेट पूरा किया हुआ है। तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट है और आ भी सकता है, क्योंकि इस देश पे या विश्व में बहुत सारे नेता ऐसे हैं जो इतने अच्छे मुकाम पर नहीं है। फिलहाल में हम बात करते हैं अभी किस चीज की, तो हम बात करते हैं यहाँ पे की फैक्ट की, प्रमुख बिंदु की बात करते हैं। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूट्यूब चैनल पर बीस मिलियन सब्सक्राइबर्स वाले दुनिया के पहले नेता बन चुके हैं। सब्सक्राइबर्स और वीडियो व्यू दोनों के मामले में उन्होंने वैश्विक नेताओं को पीछे छोड़ दिया है। साथ ही ब्राजील के पूर्व राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो लगभग चौसठ लाख सिक्सटी फोर लाख सब्सक्राइबर्स की सूची में दूसरे स्थान पर हैं। तो दूसरे स्थान पर कौन है? ब्राजील के पूर्व राष्ट्रपति हैं जो जेयर बोल्सोनारो है, जिनके सब्सक्राइबर की बात करें तो चौसठ लाख है, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री की बीस मिलियन है। व्यू के मामले में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की बाईस दशमलव चार करोड़ व्यू के साथ दूसरे स्थान पर है। तो व्यू के मामले में भारत के प्रधानमंत्री टॉप पर है, लेकिन अगर हम व्यू के मामले में देखें तो यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं जेलेंस्की वो दूसरे स्थान पर है, लेकिन अगर सब्सक्राइबर के मामले में देखा जाए तो ब्राजील के राष्ट्रपति।
ब्राजील के पूर्व राष्ट्रपति दूसरे स्थान पर है। वहीं अगर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के पास देखा जाए तो 7.89 लाख सब्सक्राइबर है, जबकि तुर्की के समक्ष रेसेप तैयब एर्दोगन के पास 3.16 लाख सब्सक्राइबर्स है। तो जो कुछ आंकड़े हैं जारी किया है यूट्यूब ने, उसको मैंने आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। अगर हम थोड़ा सा ये भी देखें भारतीय नेताओं में राहुल गांधी के चैनल पर कितने हैं, तो 35 लाख से भी ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज को नोट करोगे, आप लोग देखिएगा कि 7.8 लाख अमेरिकी राष्ट्रपति के पास है, तुर्की के पास 3.16 लाख है, वहीं अगर बात की जाए तो ब्राजील के चौसठ लाख है। नहीं, अगर हम राहुल गांधी की भारत की बात करें तो 35 लाख सब्सक्राइबर्स हैं, तो कहीं ना कहीं राहुल गांधी के ज्यादा ही सब्सक्राइबर दिख रहे हैं बाकायदा अमेरिकी राष्ट्रपति के तौर पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2007 में अपना यूट्यूब चैनल को स्थापित किया था, मतलब कि बनाया था उन्होंने अपना चैनल वर्ष 2007 में। वह उस सफर से लेके आज तक 2 करोड़ सब्सक्राइबर्स के साथ दुनिया के सबसे टॉप के प्रमुख नेता के रूप में उभरे हुए हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। ठीक है, तो दूसरे स्थान पर ब्राजील के हैं और दूसरे स्थान पर भी, पर भी यूक्रेन के राष्ट्रपति। नेक्स्ट हम current affairs की बात करते हैं। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट current affairs होने वाली ये वाली पहली बार, जबकि पहली बार आता है विश्व में, भारत में कहीं भी, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहली बार एक हिंदू महिला ने, याद रखिएगा, एक किस कैसी महिला है, एक हिंदू महिला ने 2024 पाकिस्तान आम चुनावों के लिए नामांकन दाखिल किया हुआ है। आप इनकी फोटो को देख सकते हो। इन्होंने पाकिस्तान में 2024 के लिए आम चुनाव है वहां पे और नामांकन किया हुआ है और एक हिंदू महिला है। इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल से बात करते हैं, क्या बातें हो सकती हैं। तो पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा के बुनेर जिले में हिंदू समुदाय की सदस्य डॉक्टर सवीरा प्रकाश ने देश के आगामी आम चुनाव में एक सामान्य सीट के लिए अपना नामांकन को दाखिल किया हुआ है। कहाँ की है? पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा के बुनेर जिले के। और कौन है? हिंदू समुदाय की सदस्य हैं डॉक्टर सवीरा प्रकाश। एक सामान्य सीट के लिए उन्होंने अपने नामांकन दाखिल किया हुआ। उन्होंने 23 दिसंबर को अपना नामांकन पत्र दाखिल किया था। जो सबीरा प्रकाश हैं उन्होंने पाकिस्तान के पीपुल्स पार्टी अर्थात संक्षेप में कहा जाए तो पीपीपी के टिकट पर चुनाव लड़ने की उम्मीद को जताया हुआ है। उनके पिता ओम प्रकाश एक सेवानिवृत्त डॉक्टर हैं, पिछले 35 वर्षों से पार्टी के सक्रिय सदस्य के रूप में भागीदार हैं। एबटाबाद इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज में 2022 में स्नातक प्रकाश बुनेर के पीपीपी प्रकाश विंग में महासचिव के पद पर भी नियुक्त थे।
पाकिस्तान चुनाव आयोग ईसीपी के हालिया संशोधनों के तहत अब सामान्य सीटों पर पांच प्रतिशत महिलाओं उम्मीदवारों को भी शामिल करना अनिवार्य है। याद रखिएगा, ये जो इंपोर्टेंट शब्द है अनिवार्य, कहीं ना कहीं इंपोर्टेंट है, क्योंकि पाकिस्तान चुनाव आयोग ने कहा है और संशोधन करके ये अब एक नॉर्मल जो जनरल सीट होती है उस पर पांच प्रतिशत, कितना याद रखिएगा, फाइव प्रतिशत महिलाओं को मैंडेटरी कर दिया है शामिल करने के लिए। तो इसी तौर दरमियान देखा जाए तो डॉक्टर सबीरा प्रकाश ने अपने लिए सीट का नामांकन दाखिल किया हुआ है। लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ऐसा पहली बार हो रहा है, तो कहीं ना कहीं एग्जाम में आने के चांस बढ़ जाते हैं। क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि कहीं जब पहली बार होता है तो इंपॉर्टेंट होता है। और आज की जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक पे current affairs होने वाली है बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप सभी लोग जानते हो कोई भी एग्जाम हो, इकोनॉमी के क्वेश्चन अगर ना आए तो ऐसा लगता है जैसे पेपर फीका पड़ गया है। तो इकोनॉमी के क्वेश्चन जरूर आते हैं। आप इनकी फोटो से आप समझ सकते हो इकोनॉमी का क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। और ये जो हमारी वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी की फोटो है, जो भारत की अभी फाइनेंस मिनिस्ट्री की, ठीक है। अगर हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन की, तो भारत का राजकोषीय घाटा जीडीपी लक्ष्य के, यार रखिए कौन सा लक्ष्य है, टारगेट है, जीडीपी लक्ष्य के 5.9% से अधिक हो सकता है। ये किसने कहा है? इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च का डाटा है। याद रखिएगा, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च का डाटा है कि भारत का राजकोषीय जीडीपी जो लक्ष्य है वो 5.9% से अधिक हो सकता है। थोड़ा सा एक फोटो के ग्राफ के माध्यम से समझ लेते हैं। इन्होंने कहा था 2017-18 में 3.2 बोला था, लेकिन 3.5 एक्चुअल रहा। 2018-19 में 3.3 बोला, 3.4 एक्चुअल रहा। 2019-20 में 3.3 बोला, 4.6 एक्चुअल रहा। वहीं 2020-21 में 3.5 बोला, 9.2 एक्चुअल रहा। 2021-22 में 6.8 बोला, वहां पे 6.7 एक्चुअल रहा। आप देखिएगा तो यहाँ पे ग्राफ बिल्कुल सही चला है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने जितना बोला उससे थोड़ा सा कम रहा है। वर्ष 2022-23 की बात किया, 6.4% इन्होंने बोला है, हालांकि अभी एक्चुअल आया नहीं है, जैसे आएगा तो आपको मिल जाएगा। और 23-24 में इन्होंने 5.9% का लक्ष्य रखा हुआ है, जो कि जताया जा रहा है कि इससे अधिक हो सकता है। जो रेटिंग है वो इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च की रिपोर्ट्स कह रही है। तो नेक्स्ट हम इनके बारे में जरूरी बातें जान लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है प्रमुख बिंदु के तहत। तो वित्त वर्ष 2024, याद रखिएगा, वित्त वर्ष 2024 में भारत की राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी के 5.9% के लक्ष्य को पार करने की संभावना जताई जा रही है। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च के अनुसार उच्च राजस्व व्यय और कम budget वाली सरकार नाम मात्र जीडीपी के कारण भारत का राजकोषीय घाटा 5.9 लक्ष्य को पार कर जाएगा। केंद्र सरकार को हाल ही में इस वर्ष की पहली अनुपूरक मांग अनुदान मांग को संसदीय की मंजूरी भी मिल चुकी है। अगर आप अनुपूरक अनुदान मांग नहीं जानते तो पॉलिटी में आप सर्च कर सकते हैं, किसी भी आ, किसी भी सब टीचर की आपको पता लग जाएगा कि अनुपूरक अनुदान मांग क्या होती है। ठीक है, तो वो जो केंद्र सरकार ने रखी थी वो पहली अनुपूरक अनुदान मांग थी और वो संसदीय मंजूरी भी वहां मिल चुकी है। 2023-24 के लिए कुल व्यय प्रतिबद्धता को बढ़ाकर four forty five point six lakh crore कर दिया गया है। वहीं जिसमें 35.6 लाख करोड़ का राजस्व व्यय है और 10.1 लाख करोड़ का पूंजीगत व्यय शामिल है। बढ़े हुए खर्च का मुख्य कारण कुल मंत्रालयों द्वारा अधिक खर्च करना होगा। तो याद रखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा उन्होंने अधिक अनुदान मांग की हुई है, क्योंकि जो कुछ अलग से मंत्रालय हैं वहां पे ज्यादा खर्च करने की मांग की जा रही है, ज्यादा खर्च हो रहा है। सरकार की अनुदान की पहली अनुपूरक मांग में भोजन, उर्वरक और एलपीजी सब्सिडी जैसी प्राथमिकता वाले क्षेत्रों और महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अर्थात मनरेगा के लिए अधिक धन की मांग की गई है। वर्ष 2023 के पहले चार महीनों में केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा पूरे साल लक्ष्य के 33.9% तक पहुंच चुका है। राजकोषीय घाटा सरकार के कुल व्यय और उसके कुल राजस्व के बीच का अंतर है। तो याद रखिएगा जो इकोनॉमी का क्वेश्चन है पूरा आप एक दो बार देख लीजिएगा, जिससे कि आपके माइंड में सेट हो जाए और आपको याद भी बना रहे। अगर आप लोग चैनल पे अभी तक नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, मुझे अच्छा लगेगा। साथ में वीडियो पसंद आए तो लाइक भी किया करो, मुझे भी पसंद आता है कि मुझे मोटिवेशन मिलता है। शेयर करो अपने फ्रेंड सर्कल में, मेरी आपकी फैमिली बड़ी होगी तो और वीडियो बनाने में मुझे अच्छा लगेगा और मोटिवेशन लगेगा। सोशल साइट्स की लिंक पे डिस्क्रिप्शन में लिंक लगी हुई है, सारे को ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने से आप लोगों को पीडीएफ वगैरह नोट्स मिलते रहेंगे, वो फ्री रहते हैं। हर चीज़ की वीडियो बनाना इम्पॉसिबल रहता है, पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो इसीलिए वहाँ पे आपको नोट्स भी आप लोग पढ़ भी सकते हो, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। क्वेश्चन की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस कब मनाया जाता है? तो 27 दिसंबर को मनाया जाता है। कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस, international day of epidemic preparedness, December of 27। तो ये जो महामारी अंतर्राष्ट्रीय दिवस 27 दिसंबर को मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे लक्ष्य क्या है, इसको बात करते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस, याद रखिएगा ये शब्द इंपोर्टेंट है, क्या बात कर रहा है? तैयारी दिवस। तो तैयारी दिवस 27 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। महामारी की तैयारी का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 27 दिसंबर 2020 को मनाया गया था। तो अभी हाल की ही कुछ सालों की पहले की बात है, 2020 को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था। किसने मनाया था? याद रखिएगा, यूएनजीसी के द्वारा मनाया गया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 7 दिसंबर 2020 को एक प्रस्ताव अपनाया और 27 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस के रूप में घोषित कर दिया था। महामारी की रोकथाम, तैयारी, महामारी के खिलाफ साझेदारी के महत्व की वकालत करने के लिए इस दिन का आह्वान किया जाता है। तो यहाँ पे क्यों मनाया जाता है? तो यहाँ पे है कि महामारी की रोकथाम के लिए, याद रखिएगा, महामारी की तैयारी को कर सके हम उसके लिए, महामारी के खिलाफ एक साझेदारी के रूप में महत्व को बढ़ावा देने के लिए इसको, इस दिन को, इस त्योहार, इस दिवस को मनाया जाता है। एक महामारी एपिडेमिक कम समय में एक क्षेत्र के भीतर एक आबादी में बड़ी संख्या में लोगों के बीमार होने का तेजी से प्रसार होने को हम महामारी की श्रेणी में रखते हैं। बात कही जा रही है, समझो, बात कही जा रही है कि एक समय में एक छोटा सा काल है, एक छोटा सा समय पीरियड है, उस समय में इस क्षेत्र के भीतर एक बड़ी संख्या में आबादी के लोगों के बीमार होने को वहीं पे तेजी से प्रसार हो रहा है, तो उसको हम किस श्रेणी में रखते हैं? महामारी की श्रेणी में रख देते हैं। और उसी महामारी की रोकथाम के लिए, तैयारी करने के लिए, एक साथ लड़ने के लिए 27 दिसंबर को महामारी अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बटेश्वर में, याद रखिएगा कहाँ पे, बटेश्वर में पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किया है। कौन सा? इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर का उद्घाटन किया हुआ है। तो आप फोटो में देख पा रहे होंगे, इनके द्वारा उद्घाटन किया रहा है, जो कि उत्तर प्रदेश के सीएम है। बात करें तो 25 दिसंबर को आगरा के बटेश्वर से मथुरा के गोवर्धन तक राज्य की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किया गया। तो क्वेश्चन आ सकता है किन किन दो जिलों के बीच किया जा रहा है, तो मथुरा से आगरा के बीच में किया जा रहा है। तो आगरा के बटेश्वर से मथुरा के गोवर्धन तक के लिए। तो इम्पोर्टेंट है ये पर्सनल लाइफ के लिहाज से भी और एग्जाम के लिए भी। सीएम योगी आदित्यनाथ पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती मनाने के लिए बटेश्वर में थे और इसी दरमियान हेलीकॉप्टर सेवा का संचालन उत्तराखंड की एक निजी कंपनी को द्वारा किया जाना था। यह पहल निजी सार्वजनिक भागीदारी अर्थात पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर आधारित है। इच्छुक लोगों को उत्तर प्रदेश में एक जिले से दूसरे जिले के लिए हेलीकॉप्टर बुक कर सकते हैं। तो आप हेलीकॉप्टर में अगर नहीं बैठे हो तो आप कर सकते हो। जैसे मान लो आपका ए गांव ए जिला है और बी जिला में आपको जाना है, हेलीकॉप्टर से बढ़िया जाइएगा, बस ट्रेन से काश फालतू झंझट में पड़ के, है ना, तो बढ़िया आप एक जिले से दूसरे जिले में हेलीकॉप्टर को बुक करके जा सकते हैं। आपको जो पे होगा वो पे करना होगा। इससे पहले मथुरा के तीर्थ स्थल गोवर्धन के लिए हेलीकॉप्टर सेवा उपलब्ध थी। इसके अलावा भारत रत्न स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की प्रतिमा का भी अनावरण पैतृक गांव बटेश्वर में किया गया है। तो अटल बिहारी वाजपेयी का पैतृक गांव कहाँ पे है? बटेश्वर है। कहाँ पे? आगरा के बटेश्वर में, जहां पे उनकी प्रतिमा का भी अनावरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वित्त वर्ष 2023-24 की दूसरी तिमाही में भारत का चालू खाता घाटा सीएडी करंट अकाउंट डेफिसिट घटकर सकल घरेलू उत्पाद का एक प्रतिशत या फिर 8.3 बिलियन डॉलर हो गया है। तो आप समझ सकते हैं कि बात की जा रही है वित्त वर्ष 2023-24 की दूसरी तिमाही की। जो चालू खाता चालू खाता घाटा है सीएडी वो घटकर सकल घरेलू उत्पाद का एक प्रतिशत हो गया है, या कह सकते हैं कि 8.3 डॉलर हो चुका है। बात समझते हैं। आरबीआई के आंकड़े हैं, किसके हैं? सबसे पहले ये समझना है आंकड़े किसके हैं। तो आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार सीएडी, इसको हम सीएडी कहते हैं। सीएडी में गिरावट मुख्य रूप से माल व्यापार घाटे की कमी और सेवा निर्यात में वृद्धि के कारण हुई है। याद रखिएगा, जो माल की गिरावट है व्यापार में घाटे की कमी से हुई है और सेवा में निर्यात में वृद्धि के कारण हुई है। वर्ष 2022-23 के अगर जुलाई सितंबर की तिमाही में देखा जाए तो सीएडी जीडीपी का 3.8% था, या कह सकते हैं कि 30.9 बिलियन डॉलर था। वहीं वित्त वर्ष 2023-24 में पहली तिमाही में सीएडी 9.2 बिलियन डॉलर था, कह सकते हैं कि जीडीपी का 1.1% था। वहीं 2023-24 में दूसरी तिमाही में, ये हमने की पहली तिमाही की बात, ये कर रहे हैं दूसरी तिमाही में जुलाई सितंबर के दौरान भारत का भुगतान संतुलन में विकास आंकड़ों के अनुसार माल व्यापार घाटा 2022-23 की दूसरी तिमाही में 78.3 बिलियन डॉलर से घटकर 2023-24 की दूसरी तिमाही में इकसठ बिलियन डॉलर हो चुका है। कितना? इकसठ पॉइंट जीरो बिलियन डॉलर हो चुका है। तो मतलब कहीं ना कहीं घटता नजर आ रहा है। आरबीआई ने कहा है कि सॉफ्टवेयर, व्यापार, यात्रा सेवाओं के निर्यात में वृद्धि के साथ सेवाओं के निर्यात में साल दर साल आधार पर 4.2% की वृद्धि हो रही है। आरबीआई ने यह भी बताया कि शुद्ध सेवा प्राप्तियां साल दर साल क्रमिक रूप से बढ़ भी रही हैं। तो ये इंपॉर्टेंट रहती है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा उसको आप देख के चलिएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट current अफेयर्स की बात करते हैं। पीएम मोदी, भारत के प्रधानमंत्री ने 28 दिसंबर 2023 को, कब की बात कर रहा है? 28 दिसंबर 2023 को नई दिल्ली में मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे। किसकी अध्यक्षता करने जा रहे हैं? मुख्य सचिवों के, चीफ सेक्रेटरीज के यहाँ पे 28 दिसंबर से 29 दिसंबर के बीच में करने जा रहे हैं। कहाँ पे? नई दिल्ली में। जानते हैं इसके बारे में क्या पूरी बात है। तो की फैक्ट और प्रमुख बिंदु के बारे में जानते हैं। तीसरा सम्मेलन है और इस तरह का पहला सम्मेलन जून 2022 में किया गया था, जो कि शिमला के धर्मशाला में। इस तरह का दूसरा सम्मेलन पिछले साल जनवरी में दिल्ली में आयोजित किया गया था। तो पहला सम्मेलन की बात की जाए तो शिमला में, ठीक है, वहां पे शिमला में जो कि हिमाचल प्रदेश में है। वहीं अगर बात की जाए तो दूसरा सम्मेलन दिल्ली में, जो कि नई दिल्ली में ही है। सहभागी शासन को प्रोत्साहित करने के लिए मुख्य सचिवों का राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया जाता है। तो एक, एक साझी।
शासन को प्रोत्साहन करने, गवर्नेंस को प्रोत्साहन किया जा सके और इसीलिए वहां पे राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। इसका आयोजन की बात करें तो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच जो साझेदारी है उसको प्रोत्साहित करने के लिए बढ़ावा देना है। तो जो एक इंटर कह सकते हैं कि इंटर पार्टनरशिप है या फिर कह सकते हैं कि जो साझेदारी है उसको प्रोत्साहित करना है। किसके बीच में? केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में। इस वर्ष मुख्य सचिवों का, क्योंकि मुख्य सचिव कौन होते हैं, क्योंकि स्टेट से आते हैं, याद रखिएगा, स्टेट से मुख्य सचिव आते हैं। मुख्य सचिवों का राष्ट्रीय सम्मेलन 27 से 29 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। कहाँ पे? नई दिल्ली में। मुख्य सचिवों के राष्ट्रीय सम्मेलन का मुख्य फोकस की बात किया जाए तो ईज ऑफ लिविंग है। क्या है? ईज ऑफ लिविंग यहाँ पे मुख्य फोकस दिखाया जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट है मुख्य फोकस, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली हो सकता है चार ऑप्शन आ जाए और वहां पे कुछ और ऑप्शन में भी लिख के आ सकता है। तो ईज ऑफ लिविंग जो है वो उसका मुख्य फोकस है। बात है तीन दिवसीय सम्मेलन में केंद्र सरकार के प्रतिनिधियों, मुख्य सचिवों और सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अन्य वरिष्ठ अधिकारी के सहित 200 से अधिक लोग भाग लेने वाले हैं और इसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा की जाएगी। भूमि और संपत्ति, बिजली, पेयजल, स्वास्थ्य, स्कूली शिक्षा जैसे पांच उप विषय हैं जिन पर इस सम्मेलन में चर्चा होनी है। किसी विषय पर? भूमि, लैंड, संपत्ति, बिजली, पेयजल, स्वास्थ्य और स्कूली शिक्षा। ये जो विषय हैं इन चीजों पर यहाँ पे बात की जाएगी, चर्चा की जाएगी, इस सम्मेलन में सहभागी बैठ के बातें की जाएगी। नेक्स्ट current अफ़ेयर्स की बात करते हैं। भारत और ओमान एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार है। बात कर रहा है कि भारत और कौन सा देश है? ओमान। तो कौन सा व्यापार करने के लिए? फ्री ट्रेड, याद रखिएगा, फ्री ट्रेड जो करने वाला है व्यापार, उस पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार हो चुका है। तो पूरी बात समझते हैं क्या है इसका मसला जो चर्चा में आ गया है, क्योंकि बहुत सारे देशों से और भी हमारा फ्री ट्रेड होता है कहीं ना कहीं, लेकिन अभी ओमान कर रहा है तो क्या बात है जो निकल कर सामने आ गई। भारत और ओमान संभवतः 2024 की शुरुआत में एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर करेंगे, मतलब कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर। इस मुक्त व्यापार समझौते से मोटर गैसोलीन, लोहा, इस्पात उत्पाद, इलेक्ट्रॉनिक्स, मशीनरी आदि जैसे निर्यात क्षेत्रों को लाभ मिलेगा। वर्तमान में इन वस्तुओं पर ओमान पांच प्रतिशत का आयात शुल्क लगाता है। कौन लगाता है? याद रखिएगा ओमान। अपने यहाँ से जो माल ओमान जाता है उस पर पांच प्रतिशत का शुल्क लगाता है। ओमान का आयात शुल्क जीरो से हंड्रेड परसेंट तक है। और मांस, वाइन और तंबाकू उत्पादों जैसी विशेष उत्पादों पर हंड्रेड परसेंट शुल्क लगाया जाता है।
दोनों पक्षों ने ज्यादातर मुद्दों पर बातचीत पूरी कर ली है और भारत के पास ओमान को हल्के तेल, पेट्रोलियम, बिटुमिनस, औषधि, मोटर वाहनों के लिए हिस्से और सहायक उपकरण जैसे उत्पादों का निर्यात करने के लिए क्षमता भी है। तो याद रखिएगा, इससे दोनों देशों को फायदा होने वाला है, क्योंकि ओमान अभी पांच प्रतिशत टैक्स लगाता है और कुछ वस्तुओं पर तो जीरो से हंड्रेड परसेंट तक भी टैक्स लगाता है। तो इससे भारत को भी फायदा होगा और ओमान को भी फायदा होने वाला है। खाड़ी सहयोग परिषद देशों में ओमान भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य है। तो याद रखिएगा, जो खाड़ी देश है वहां खाड़ी देशों में अगर बात की जाए ओमान की, तो ओमान भारत के लिए तीसरा सबसे बड़ा, याद रखिएगा तीसरा सबसे बड़ा निर्यात का केंद्र है। ठीक है, भारत और संयुक्त अरब अमीरात मतलब कि यूएई जैसे अन्य जो खाड़ी देश हैं बीच एक इससे पहले ही समझौते पर हस्ताक्षर किए जा चुके हैं। बात कर रहा है कि जो और भी खाड़ी देश है, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, उनके पहले ही हमारे साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो चुका है। ओमान से भारत का व्यापारिक आयात लगभग 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर होता है। तो याद रखिएगा, ओमान से भारत का जो व्यापार आयात है वो 250 मिलियन, 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर होता है, जो अपने आप में ज्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते हैं, पर फिर भी खाड़ी देशों के लिहाज से अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसरो अपना पहला polarimetry mission x-ray polarimetry satellite XPoSat संभवतः 1 जनवरी को लॉन्च करेगा। तो 1 जनवरी वैसे आप समझते हो जो 1 जनवरी तारीख रहती है वो न्यू ईयर का दिन रहता है, और 2024 की बात की जा रही है, 1 जनवरी 2024 को इसरो के द्वारा एक्सपोसैट का लॉन्च करने की योजना है। तो एक्सपोसैट क्या है इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। लॉन्च किए गए सौर मिशन आदित्य एल वन और 2015 में लॉन्च किए गए एस्ट्रोसैट के बाद यह देश की तीसरी अंतरिक्ष आधारित वेधशाला बन जाएगी। बात कर रहा है कि हमारे ऑलरेडी देखो आपको पता होगा कि दो ऑलरेडी लॉन्च किए जा चुके हैं। कौन सा? आदित्य एल वन जो कि एक सौर मिशन है जो सूर्य का मिशन पूरा कर रहा है। दूसरा है एस्ट्रोसैट जो कि एक अंतरिक्ष टाइप की वेधशाला है। और तीसरा हमारा होने लॉन्च होने जा रहा है कौन सा? एक्सपोसैट, जो कि वो भी एक तीसरी अंतरिक्ष वेधशाला के रूप में बन जाएगा। मिशन का लक्ष्य क्या है? लक्ष्य की बात करें तो खगोलीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का अध्ययन करना है, जो उन प्रक्रियाओं के बारे में जानकारी प्रदान कर सकता है जिनके परिणाम स्वरूप उनका उत्सर्जन होता है। तो इसको खगोलीय के चीजों के बारे में जानकारी प्राप्त करना है, ध्रुवीकरण का अध्ययन करना है। जैसे ही इन घटनाओं का अध्ययन करने की विधि को अपना लेगा और उनकी इमेजिंग के अलावा किसी स्रोत में प्रकाश में उतार चढ़ाव आ रहा है, आकाशीय पिंडों के द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा का अध्ययन करना भी इसका लक्ष्य है।
वेधशाला ब्लैक होल और न्यूट्रॉन तारे जैसे कि विशाल तारे का ढहा हुआ कोर जैसे स्रोतों से उत्सर्जन तंत्र को समझने में भी मदद कर सकती है। तो वो समझेगा कि ब्लैक होल, जो ब्लैक होल है उस ब्लैक होल से न्यूट्रॉन तारे हैं और वहां पे जो कोर होता है वो कैसे है, उत्सर्जन कैसे होता है, उसका तंत्र प्रोसेस क्या है, पूरा समझने में मदद करेगा। इस मिशन की नियोजित अवधि कितनी होगी? तो पांच सालों की होगी। तो एग्जाम में हो सकता है पूछा जाए कि इस मिशन की अवधि कितनी है, तो पांच साल है और एक्सपोसैट है और ये खगोलीय एक्सरे और ध्रुवीकरण के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। यह है दो पोल है, पेलोड है। कौन से पेलोड है? पॉलिक्स, ठीक है। दूसरा है एक्सपेसैट, पृथ्वी को निचली कक्षा में ले जाए। पॉलिक्स को आठ से तीस केबी में अवलोकन करने के लिए डिजाइन किया गया है और इसरो के अनुसार नियोजित जीवन काल के दौरान विभिन्न श्रेणियों के लगभग 40 उज्ज्वल खगोलीय स्रोतों का निरीक्षण करने की उम्मीद जताई जा रही है। बात कर रहा है कि 40 उज्ज्वल खगोलीय स्रोत है, वहां पे वो निरीक्षण भी कर सकता है। एक्सपोसैट या फिर कह सकते हैं एक्सप्रो एक्सप्रोटो स्कोपी नामक अवलोकन की एक विधि उपयोग करता है जो विभिन्न पदार्थों द्वारा उत्पादित विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम का अध्ययन करेगा। वर्ष 2021 में अंतरिक्ष अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने अपना पोलारिमेट्री उपग्रह imaging X ray polarimetry explorer launch किया हुआ था, लेकिन भारत अभी भी अपने आप को परिपक्व करके और एक जनवरी के लिहाज से देखा जा रहा है कि लॉन्च करने वाला है। हमारी आज की नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं। भारत के द्वारा संयुक्त अरब अमीरात को तेल के लिए पहला रुपए में भुगतान किया गया। किसमें? रुपए में भुगतान किया है। याद रखिएगा, तेल के लिए किया है। किसको किया है? संयुक्त अरब अमीरात, मतलब कि यूएई को किया हुआ है, जिसका हमारे साथ free agreement, free trade agreement भी है। तो वहां पे किया गया है। तो किसमें किया गया? भारतीय रुपयों में किया गया। इसको बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम में आ सकता है कि किस देश को भारतीय रुपये में भुगतान किया गया, संयुक्त अरब अमीरात को किया गया है, जानते हैं। भारत ने कच्चे तेल की खरीद के लिए संयुक्त अरब अमीरात को अपना पहला भुगतान किया रुपए में। याद रखिएगा, किसमें किया है? रुपए में किया है। जुलाई में भारत और यूएई ने रुपए के निपटान के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए और इससे पहले इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन मतलब कि आईओसी ने Abu Dhabi national oil company से 10 लाख बैरल कच्चे तेल की खरीद के लिए भारतीय रुपयों में भी भुगतान किया हुआ था। तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन तो पहले ही कर चुकी थी, लेकिन भारत ने अभी यूएई के साथ भी एक समझौता किया और वहां पे पहला रुपया भुगतान कर दिया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने, मतलब कि भारत का बात कर रहा है तो आरबीआई ने एक दर्जन से अधिक बैंकों को 18 से अधिक देशों के साथ और रुपए में व्यापार निपटान की अनुमति भी दे दी है। तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा एक दर्जन से अधिक बैंक हैं जो 18 से अधिक देशों में वहां पे रुपयों के लिए मंजूरी दे दी है कि निपटान कर सकते हैं। भारत और यूएई और सऊदी अरब जैसे तेल बड़े निर्यातकों को व्यापार निपटान के लिए भारतीय मुद्रा स्वीकार करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है। तो भारत क्या कर रहा है कि रुपए के लिए जो स्वीकार कर सके और डॉलर पे प्राथमिकता कम दी जाए, इसीलिए रुपए में यहाँ बात की जा रही है कि रुपए में हमसे आ, मतलब व्यापार करो और रुपए में व्यापार करेंगे तो कहीं ना कहीं डॉलर की जो मांग है वो थोड़ा सा मदद मिलेगी हमें भी और कम होगी। समझते हैं, रुपए के अंतर्राष्ट्रीयकरण से डॉलर की मांग कम करने में मदद मिलेगी। वही बात जो मैंने आपको बताई है कि डॉलर की मांग कम करने में मदद मिलेगी, क्योंकि डॉलर आप लोग समझते हो कि विश्व में चलता ही चलता है, तो कहीं ना कहीं भारत को थोड़ा बहुत दिक्कत तो होती है। भारतीय अर्थव्यवस्था वैश्विक मुद्रा झटकों के प्रति कम, कम संवेदनशील हो जाएगी। मान लो कि इस विश्व में कुछ भी उथल पुथल होती है, अगर हर आप लोग जानते हो कि आज का समय ऐसा हो गया है कि हर देश एक आंगन में हो गया है, मतलब कि कह सकते हैं कि पूरा विश्व एक गांव में समेटे रह गया है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। कहीं अगर अगर ये जगह पर कोई भी दिक्कत हो रही है, ऑटोमेटिकली है कि जेड जगह पर दिक्कत संभावना थोड़ा बहुत तो होगी होगी। इसीलिए इसी मांग को, डॉलर की मांग से निपटा हो सके, भारत को थोड़ा संवेदनशील कम बनाया जा सके, तो इसीलिए रुपयों में यहाँ पे बात की जा रही है कि भुगतान को बढ़ावा दी जाए। भारत तेल की पचासी प्रतिशत, एट्टी फाइव प्रतिशत मांग आयात से पूरी करता है। ये इंपॉर्टेंट है कि हम और आप पेट्रोल डीजल जितना बारते हैं ना, मतलब कि जलाते हैं गाड़ियों में, पचासी परसेंट हम विदेशों से ही आयात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है हमारा। इसके बाद हमारे क्वेश्चन डेली के खत्म हो जाएंगे। वीर बाल दिवस 26 दिसंबर को मनाया गया। तो वीर बाल दिवस क्यों मनाया जाता है इसके बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। वीर बाल दिवस की बात करें तो गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्रों में उनकी मां के द्वारा दिए गए सर्वोच्च बलिदान को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। तो कौन इंपॉर्टेंट यहाँ पे दिख रहा है? गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह के छोटे बेटे साहिबजादा जोरावर सिंह 9 साल के थे, साहिबजादा फतेह सिंह 7 साल के थे। मुगलों के द्वारा आनंदपुर साहिब पर हमले के दौरान मारे गए थे। उन्हें मुगल सेना ने बंदी बना लिया और इस्लाम अपनाने के लिए मजबूर किया। लेकिन गुरु गोविंद सिंह की मां माता गुजरी और उनके दो बेटे साहिबजादा अजीत सिंह और साहिबजादा जुझार सिंह भी मारे गए। वीर बाल दिवस गुरु सिंह जी के चार पुत्रों साहिबजादों के सम्मान में मनाया जाता है। तो गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्र थे जो साहिबजादों के सम्मान में जो कि मनाया जाता है 27 दिसंबर को। तो इम्पोर्टेंट है कहीं ना कहीं और काफी बार इसको पूछा जा सकता है, हो सकता है, क्योंकि भारत सरकार ने मतलब केंद्र सरकार ने 2022 से ही 26 दिसंबर को, अरे सॉरी 27 दिसंबर बोल दिया था, भारत सरकार ने 2022 से ही 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने घोषित किया हुआ है। तो पहला मनाया गया था 2022 में, दूसरा मनाया गया 2023 में, तो हो सकता है 2022 में नहीं पूछा गया, 2023 में पूछ लिया जाएगा।
फतेहगढ़ साहिब उस स्थान का नाम है जहां वे शहीद हुए थे। तो इंपॉर्टेंट है, फतेहगढ़ साहिब से संबंधित कोई क्वेश्चन आए तो आप बता सकते हैं। भारत के प्रधानमंत्री मोदी ने इस साल नई दिल्ली में वीर बाल दिवस कार्यक्रम को भी संबोधित किया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने 11 क्वेश्चनों की बात की है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट थे। तो आज के लिए यहीं पे हम समाप्त करते हैं। आप लोगों से बार बार मैंने निवेदन किया है, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और सोशल साइट को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। फिर से मिलते हैं पुरानी एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए थैंक यू।